दोस्तों, आज की इस वीडियो का मुख्य टॉपिक यह है कि अगर किसी पॉलिसी धारक की मृत्यु हो जाती है और उस पॉलिसी धारक के पास मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं है, यानी कि उसके नॉमिनी के पास मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में आप मृत्यु दावे के लिए एप्लीकेशन कैसे करेंगे? मैंने मुख्य टॉपिक सिर्फ इसलिए बोला है क्योंकि इस वीडियो में सिर्फ विषय इतना ही नहीं है, इससे भी कहीं ज़्यादा जानकारी इस वीडियो में पड़ी हुई है। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं कुछ बातें आपसे कहना चाहता हूं, खासतौर से अगर आप एक जीवन बीमा अभिकर्ता हैं उस कंडीशन में। दोस्तों, जब भी आप किसी पॉलिसी में मृत्यु दावा की शुरुआत करना चाहते हैं तो आपको एक लक्ष्य जरूर बना लेना चाहिए। लक्ष्य यह कि कल की डेट में अगर बीमा कंपनी मृत्यु दावे को निरस्त कर देती है तो आपने जो भी बीमा प्रक्रिया शुरू की है, यानी बीमा प्रक्रिया के दौरान जो भी दस्तावेज या जो भी कार्रवाई आपने की है, वह कार्रवाई इस तरह से जरूर होनी चाहिए कि वह जो आपका पॉलिसी धारक है या वह जो नॉमिनी है या जो दावेदार है, वह कल की डेट में अगर कोर्ट में खड़ा हो तो वह अपनी बातों को, जरूरी साक्ष्यों को आसानी से कोर्ट के अंदर पेश कर सके। तो आज की यह जो वीडियो है और आने वाली जो भी वीडियो होगी, मेरा मूल उद्देश्य यही रहेगा कि आपको इन तरीकों के लिए तैयार किया जा सके। चलिए सबसे पहले हम आपको यह बता देते हैं कि इस वीडियो में किन-किन विषय को हम कवर कर रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे कि अगर किसी पॉलिसी धारक की मृत्यु हो जाती है तो उस पॉलिसी में मृत्यु दावा की सूचना कितने दिनों के भीतर कर देना चाहिए। इसके बाद हम जानेंगे कि यदि बीमा कंपनी को मृत्यु की सूचना देरी से प्राप्त होती है तो इसका क्या परिणाम हो सकता है। इसके बाद इस वीडियो का तीसरा टॉपिक होगा कि यदि किसी पॉलिसी धारक की मृत्यु हो जाती है तो उसके मृत्यु की सूचना बीमा कंपनी को देने के लिए प्रोसेस क्या होते हैं। इसके बाद चौथे टॉपिक पर हम आएंगे और मृत्यु प्रमाण पत्र के विषय में बात करेंगे। पांचवा टॉपिक होगा मृत्यु दावे के संदर्भ में नॉमिनी को या फिर दावेदार को किस तरह की चुनौतियां या किस तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। और वीडियो के बिल्कुल आखिरी में हम बात करेंगे कि यह जो समस्या होती है इस समस्या का समाधान कैसे कर सकते हैं, या यूं कहूं कि जो मूल टॉपिक है कि अगर आपके पास मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं है तो आप जीवन बीमा कंपनी को मृत्यु की सूचना कैसे देंगे, इसके विषय में हम जानेंगे। दोस्तों, हालांकि अभी मैं वीडियो की शुरुआत कर रहा हूं, लेकिन मुझे अभी ही यह अनुमान है कि यह वीडियो ज़रूरत से ज़्यादा लंबी होने वाली है, इसलिए मैं इस वीडियो के टाइमलाइन को सब्जेक्ट के हिसाब से मैं डिवाइड कर दूंगा, ताकि आप किसी पर्टिकुलर जानकारी को देखना चाहें तो आप आसानी से बिना अपना समय नुकसान किए हुए टाइमलाइन पर जंप करके आप उस जानकारी को ले सकते हैं। तो चलिए अब आपके समय को नुकसान किए बिना हम सबसे पहली जानकारी प्रस्तुत करते हैं।
देखिए, अधिकतम लोगों के यह सवाल होते हैं। अगर आप एक नए एजेंट हैं या पुराने भी एजेंट हैं और अगर आपने मृत्यु दावा के लिए काम नहीं किया है तो यह आपके भी सवाल हो सकते हैं और बहुत सारे ग्राहकों के सवाल तो यह होते ही हैं, खासतौर से जिन पॉलिसियों में Death Claim आ जाता है उनकी जो नॉमिनी होते हैं उनकी सवाल यह होता है कि जीवन बीमा पॉलिसी में मृत्यु दावे की सूचना कितने दिनों के भीतर हमको प्रस्तुत कर देना चाहिए। तो दोस्तों देखिए, भारत में बहुत सारी जीवन बीमा कंपनियां काम कर रही हैं और मैं यह जो जानकारी है लगभग सभी जीवन बीमा कंपनियों को समाहित करते हुए यह जानकारी प्रस्तुत कर रहा हूं। तो अलग-अलग जीवन बीमा कंपनियों के लिए यह जो समय सीमा है यह अलग-अलग हो सकती है। लेकिन यदि मैं होल सोल की बात करूं तो देखिए, जितनी भी जीवन बीमा कंपनी है वह यही कहती है कि अगर पॉलिसी में मृत्यु दावा आ जाता है तो मृत्यु दावे की सूचना जितना जल्दी हो सके वह जीवन बीमा कंपनी को जरूर प्रस्तुत करना चाहिए। अब सवाल यह होता है कि जितना जल्दी से मतलब क्या, वह टाइमलाइन क्या है। तो देखिए, यह जो समय सीमा मानी गई है यह मृत्यु की तिथि से 15 दिन के बाद से लेकर और 90 दिनों के भीतर यह सूचना बीमा कंपनी को जरूर पहुंचा देना चाहिए। अब इसके साथ ही दूसरा सवाल पैदा होता है। दूसरा सवाल यह होता है कि भाई 15 दिन से 90 दिन के भीतर ही यह सूचना क्यों पहुंचाना चाहिए। यह बहुत ही स्वाभाविक सवाल है और इसका जवाब यह है, देखिए, मृत्यु के कारण तो कई हो सकते हैं। दुर्घटना के कारण मृत्यु हो सकती है, हो सकता है किसी व्यक्ति का हार्ट अटैक आ जाए उसकी मृत्यु हो जाए, रोड एक्सीडेंट, तमाम तरह के कारण हो सकते हैं। इसके साथ ही जीवन बीमा पॉलिसियों में पॉलिसी की जो अवधि है उसके अनुसार अर्ली Death Claim और नॉन अर्ली Death Claim को भी समाहित किया जाता है। तो मैं अगर एक सामान्य सी बात करूं तो मैं यह कह सकता हूं कि अगर कोई पॉलिसी खरीदी गई है और पॉलिसी शुरू होने से तीन साल के भीतर अगर किसी पॉलिसी में Death Claim आता है तो उसको अर्ली Death Claim कहा जाता है। और अर्ली Death Claim वाली पॉलिसियों में गहन जांच की जाती है, चाहे आप किसी भी जीवन बीमा कंपनी से पॉलिसी क्यों न खरीदें। हालांकि अगर पॉलिसी तीन साल से ऊपर चली हुई है तो उसमें मृत्यु दावे के लिए काफ़ी कुछ सहूलियत दी गई है। लेकिन फिलहाल जब आप मृत्यु दावे के लिए काम शुरू कर रहे हैं तो मैं यही कहूँगा कि आप सहूलियत की बात को ध्यान न दें, क्योंकि कई बार होता क्या है कि जैसे पॉलिसी लैप्स कंडीशन में, कुछ पॉलिसियां हैं जो लैप्स कंडीशन में हैं, अगर वह लैप्स कंडीशन में है तो उसको भी अर्ली Death Claim के रूप में माना जाता है। तो यहाँ पर कई तरह की परिस्थितियाँ हो सकती हैं और अगर कई तरह की परिस्थितियों को अगर आप ध्यान देंगे तो निश्चित रूप से आप कंफ्यूज होंगे। तो यहाँ पर कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। तो जो सबसे सख्त नियम है अगर आप उसको अप्लाई करते हैं तो चाहे आपके सामने किसी भी तरह का Death Claim आए, आप बड़े ही आसानी से उसका भुगतान दिला देंगे। हाँ, अगर कोई एक ऐसी पॉलिसी है जो पॉलिसी खरीदे जाने के बाद से तीन साल के भीतर ही मृत्यु दावा आ गया है तो इस वीडियो में जो जानकारी दे रहा हूँ, यह जानकारी तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि यहाँ पर ये 90 दिन वाली रियायत आपको नहीं मिलेगी, 90 दिन के भीतर ही आपको क्लेम करना चाहिए। अब मैं अपनी बात को समझाने के लिए एक उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत करना चाहता हूँ। अब जैसे मान लीजिए कि किसी व्यक्ति की मृत्यु सड़क दुर्घटना में हुई है। अब जब ये घटना घटित होती है, अगर उसके कुछ दिन के भीतर ही अगर आप वहां पर जाके किसी से भी पूछेंगे तो वहां के जो लोग हैं जिन्होंने कि इस घटना को देखा हुआ है, आप उनसे पूछेंगे तो वह लोग बड़े ही आसानी से आपको बता देंगे कि किस तरह से दुर्घटना हुई, कितने बजे हुई, दुर्घटना होने का रीज़न क्या था, किसकी गलती थी, किसकी गलती नहीं थी, ये सारी चीज़ें आप बड़े ही आसानी से पता कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यही जांच मान लीजिए छः महीना साल भर के बाद अगर आप करने के लिए जाएंगे तो आपको जो जानकारी है, मतलब उस दुर्घटना के बारे में जो जानकारी है, वह सटीक इन्फॉर्मेशन आपको नहीं मिल पाएगी। यही कारण है कि जितनी भी जीवन बीमा कंपनियां हैं वह आपसे यही कहती हैं कि अगर किसी पॉलिसी धारक की मृत्यु हो जाती है तो उसके मृत्यु की सूचना जितना जल्दी हो सके आप जीवन बीमा कंपनी को जरूर दे दीजिए। अगर आपने जीवन बीमा पॉलिसी खरीदी है और आप पॉलिसी बॉन्ड को अगर आप गहनता से अगर आप उसका अध्ययन करेंगे तो आपको यह लिखा हुआ है आपके पॉलिसी बॉन्ड में निश्चित रूप से मिल जाएगा। अब देखिए, अगला सवाल यह आता है कि मान लीजिए किसी व्यक्ति की मृत्यु हो गई है और किसी भी कारण से वह जो मृत्यु दावा की सूचना है वह बीमा कंपनी को पहुंचाने में देरी करता है, तब क्या होगा? देखिए, सबसे पहला चीज़ तो आप यह समझ लीजिए कि अगर आप मान लीजिए नब्बे दिन नहीं, आप दो साल के बाद भी अगर जीवन बीमा कंपनी को आप मृत्यु दावे की सूचना देंगे ना, तो जीवन बीमा कंपनी आपके एप्लीकेशन को अस्वीकार नहीं करेगी, वो आपके एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करेगी। अब देखिए होगा क्या कि जो भी जीवन बीमा कंपनी जिसमें कि आपने क्लेम किया हुआ है, वह क्लेम प्रोसेस को पूरा करने के लिए सबसे पहले जितने भी दस्तावेज होते हैं, जैसे दावेदार का बयान हो गया, नॉमिनी का बयान हो गया, आगे आने वाली वीडियोस में हम इसके विषय में विस्तार से जानेंगे। हालांकि इसके संदर्भ में हमने पीछे भी वीडियो पोस्ट की हुई है, तो अगर आप चाहें तो आप उसको देख सकते हैं, या फिर जो आने वाली वीडियोज़ है आप उसको भी देखेंगे तो इसके विषय में आपको जानकारी मिल जाएगी। तो यह जो जीवन बीमा कंपनी है, इस तरह के फॉर्म बाई पोस्ट वो जो नॉमिनी है या जो दावेदार है उसके घर भेज देती है। लेकिन इसके साथ ही यह जो बीमा कंपनी है यह क्लेम का निरीक्षण करती है, क्लेम के एविडेंस को इकट्ठा करती है, जांच करती है। लेकिन अगर आपने मृत्यु दावे की सूचना देरी से की हुई है तो ऐसी कंडीशन में यह जो बीमा कंपनी है वह यह भी पता करती है कि वास्तव में आपने यह जो दावा देर से प्रस्तुत किया है, देर से प्रस्तुत करने के पीछे आपका उद्देश्य क्या है। यह एक बहुत बड़ा कारण होता है जिसकी वजह से कि आपकी जो Death Claim है यह लंबा खिंचता है। अच्छा देखिए, इसका सबसे बुरा परिणाम भी हो सकता है। बुरा परिणाम क्या हो सकता है? वह यह हो सकता है कि मान लीजिए आप देर से क्लेम दायर करते हैं और बीमा कंपनी के जो अधिकारी हैं वह जाते हैं जांच करने के लिए, और अगर उनको जांच में पर्याप्त सबूत नहीं मिलते हैं तो ऐसी कंडीशन में यह जो Death Claim है यह रिजेक्ट हो सकता है।
रिजेक्ट हो ही जाएगा मैं यह नहीं कह रहा हूं, लेकिन रिजेक्ट हो सकता है, यह एक कारण बन सकता है। अब दोस्तों हम चलते हैं अगले टॉपिक पर। अगला टॉपिक यह है कि अगर पॉलिसी में मृत्यु दावा आ जाता है तो मृत्यु दावे का प्रोसेस क्या है। तो इसके लिए हम चलते हैं ब्राउज़र के ऊपर और आपको मैं एक जानकारी दे देता हूं। तो दोस्तों सबसे पहले आप YouTube ओपन कीजिएगा और YouTube के सर्च बॉक्स में at the rate Ritesh L I C advisor लिखकर आप सर्च कीजिएगा। जैसे ही आप ऐसा करते हैं आपको हमारे चैनल का यह पहला लिंक आपको मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे हमारे चैनल का होम पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप प्लेलिस्ट में आप आ जाइए और जैसे ही आप प्लेलिस्ट में आते हैं तो यह देखिए आपको हमारी प्लेलिस्ट मिलेगी जिसका टाइटल है LIC में मृत्यु दावा ट्रेनिंग। अगर आप किसी और जीवन बीमा कंपनी के अभिकर्ता हैं तो यह जो वीडियो इस प्लेलिस्ट के अंदर जो भी वीडियो है यह आपके लिए भी उपयोगी साबित होगी। तो आप इस प्लेलिस्ट को ओपन कर लीजिएगा। यहाँ पर मैंने इस प्लेलिस्ट को ओपन कर लिया है और इसको आप यहाँ पर देखिए, ये ऊपर बुक मार्क का ऑप्शन दिया हुआ है, आप इस पर क्लिक करके ऐसे और यहाँ पर यहाँ देखिए फोल्डर बना हुआ है, यहाँ पर बुक मार्क बार सेलेक्ट कर लीजिएगा और डन पर क्लिक कर दीजिएगा। तो जैसे ही आप ऐसा क्लिक करेंगे तो देखिए यह जो है बुक मार्क बार के ऊपर ये यहाँ पर हाईलाइट हो जाएगा। मान लीजिए आज की डेट में आप वीडियो को देख रहे हैं, आपने कोई एक वीडियो देख लिया, अगले दिन आपको दूसरी वीडियो देखनी है, फिर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यह प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी। जो दूसरी वीडियो है अगले दिन आप उस दूसरी वीडियो को देख सकते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए यह जो दूसरी वाली वीडियो दिखाई दे रही है LIC पॉलिसी में Death Claim कैसे करें। तो अगर किसी पॉलिसी में मृत्यु दावा आ जाता है तो जीवन बीमा कंपनी को मृत्यु के बारे में कैसे सूचना दी जाती है, इसकी विस्तृत जानकारी मैंने इस वीडियो में दी है, तो आपको इस वीडियो को ध्यान से देख लेना चाहिए। चलिए अब हम अगले टॉपिक पर चलते हैं। अब दोस्तों इस वीडियो का अगला टॉपिक है मृत्यु प्रमाण पत्र, या यूँ कहूँ कि जीवन बीमा पॉलिसियों के Death Claim में मृत्यु प्रमाण पत्र की क्या उपयोगिता होती है। आइए संक्षेप में हम इसके बारे में जान लेते हैं। संक्षेप में इसलिए क्योंकि इसके विषय में बहुत ज़्यादा जानकारी मैंने अपनी पिछली वीडियो में दी हुई है, जिसका कि अभी आपको मैंने लिंक दिखाया हुआ है। तो देखिए, जीवन बीमा कंपनी को जब आपको सूचना करना होता है तो आपको मृत्यु प्रमाण पत्र की आवश्यकता होती है। बिना मृत्यु प्रमाण पत्र के अगर आप एप्लीकेशन लिखकर, जिसमें कि मतलब जिस एप्लीकेशन में आप सारा विवरण दे दें और मृत्यु प्रमाण पत्र अगर साथ में नहीं है तो और आप बीमा कंपनी को जाते हैं कि आप हमारे क्लेम को एक्सेप्ट कर लीजिए, तो आपकी जो बीमा कंपनी है वह आपके इस क्लेम को एक्सेप्ट नहीं करेगी, वह आपको वापस कर देगी। अब देखिए, अगर आप एक ग्राहक हैं तो आपके मन में कई तरह की भ्रांतियां हो सकती हैं। अगर आप ग्राम प्रधान से मृत्यु प्रमाण पत्र बनवा लिए तो आप उसको भी मान रहे हैं कि वह मृत्यु प्रमाण पत्र है, या अगर आप नगर पंचायत के रहने वाले हैं और आपने नगर पंचायत से प्रमाण पत्र बनवा लिया तो आप उसको भी मृत्यु प्रमाण पत्र मान सकते हैं।
लेकिन जीवन बीमा कंपनियाँ हो गई या फिर बैंक अकाउंट्स हो गए, उसमें इसको मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं माना जाता है। अगर आपको जीवन बीमा पॉलिसियों में या बैंकों में या किसी भी ऐसी संस्थान में जहाँ से कि पैसे की लेन देन होती है, अगर आपको वहाँ मृत्यु प्रमाण पत्र देने की आवश्यकता होती है तो वह मृत्यु प्रमाण पत्र जो फार्म संख्या छः ग पर बना होता है वही मान्य किया जाता है। तो जब तक आपके पास यह मान्य स्तर का यानी कि यह जो फार्म संख्या छः ग है, अगर यह मृत्यु प्रमाण पत्र अगर आपके पास नहीं है तब तक आप जीवन बीमा कंपनी को लिखित रूप में इसकी सूचना नहीं दे सकते हैं। अब सवाल यह उठता है कि यह मृत्यु प्रमाण पत्र आप कैसे बनवाएंगे? तो इसके लिए देखिए, अगर आप ग्राम पंचायत से हैं तो ग्राम प्रधान से मृत्यु प्रमाण पत्र ले सकते हैं या फिर नगर पंचायत से मृत्यु प्रमाण पत्र ले सकते हैं, या फिर अगर मृतक पॉलिसी धारक की मृत्यु जो है अस्पताल में हुई है तो अस्पताल से मृत्यु प्रमाण पत्र ले सकते हैं। और ये जो प्रमाण पत्र है, इसमें से जो कोई भी प्रमाण पत्र आपके पास होता है आप उसको लेकर आप किसी भी सहज जन सेवा केंद्र पर चले जाइए या फिर जो सीएससी यानी कि कॉमन सर्विस सेंटर की जो ऑफिसेज होती हैं आप वहां पर लेकर चले जाएं तो आप मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए वहां पर आवेदन कर सकते हैं। और जब यह आवेदन करते हैं तो जहां तक हमें अनुमान है 15 से 21 दिन का समय लगता है, यह मृत्यु प्रमाण पत्र आपको मिल जाता है और उसके बाद आप बीमा कंपनी को मृत्यु दावा की सूचना प्रस्तुत कर सकते हैं। तो यह तो हो गया मृत्यु प्रमाण पत्र आप कैसे प्राप्त करेंगे। और जब आपको यह मृत्यु प्रमाण पत्र प्राप्त हो जाता है तो आप इसके आधार पर बीमा कंपनी को मृतक पॉलिसी धारक के मृत्यु की सूचना दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों, ऐसा नहीं है कि यह सभी के लिए सामान्य होता है। कई बार कई ऐसी परिस्थितियां खड़ी हो जाती हैं कि यह मृत्यु प्रमाण पत्र प्राप्त करना काफ़ी कठिन हो जाता है। तो आइए हम थोड़ी समस्याओं की बात करते हैं, क्योंकि जब हमको समस्या पता होगी तो हम उसका समाधान कर पाएंगे। दोस्तों, मैं भारतीय जीवन बीमा निगम में वर्ष 2001 से जीवन बीमा कारोबार मैंने किया हुआ है और इस दौरान और आजकल भी बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको कि क्लेम दिलाने की आवश्यकता होती है और वह मुझे संपर्क करते हैं। तो कई केस मैंने ऐसे देखे हैं और कई तरह के ऐसे लीगल कारण होते हैं जिसकी वजह से कि उनको यह जो मृत्यु प्रमाण पत्र है इसमें देरी हो जाती है। सबसे पहले तो जिस परिवार में मृत्यु हुई है वो परिवार के अधिकतम लोग शोकाकुल होते हैं, तत्काल उनको यह ध्यान भी नहीं रहता है कि बीमा पॉलिसी के लिए हमको क्लेम करना है, तो कुछ देरी तो इसमें हो जाती है। अच्छा, इसके बाद उन्होंने मृत्यु प्रमाण पत्र बनवाया और रजिस्ट्रेशन कर दिया। रजिस्ट्रेशन करने के बाद अमूमन, मतलब मैं अगर कहूँ तो 99% मृत्यु प्रमाण पत्र 15 से 21 दिन के अंदर मिल ही जाता है, इसमें कहीं कोई समस्या नहीं होती। लेकिन एक परसेंट लोग ऐसे भी होते हैं किन्हीं किन्हीं कारणों से उनको मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं मिल पाता है, उनको दोबारा फिर से एप्लीकेशन करना पड़ता है। तो अगर आप एक जीवन बीमा एजेंट हैं और सपोज that कि आप जिस क्लाइंट से आप उसका Death Claim दिलाने के लिए आप संपर्क कर रहे हैं वह उन्हीं एक परसेंट लोगों में से है, या फिर अगर आप ग्राहक हैं और आप उन्हीं एक परसेंट लोगों में से हैं, तब आप क्या करेंगे? देखिए, होता क्या है कि अगर आप यह अस्पताल वाला मृत्यु प्रमाण पत्र ले लीजिए या ग्राम प्रधान या नगर पंचायत से अगर आप मृत्यु प्रमाण पत्र बनवा कर और एप्लीकेशन लिख कर अगर आप ब्रांच में जाएंगे तो वह ब्रांच आपकी एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करेगा ही नहीं, वह आपको वापस कर देगा, क्योंकि यह उनके गाइडलाइन में नहीं है और वो अपनी जगह पर सही हैं। तो इसलिए यह आपके लिए सबसे बड़ी समस्या होगी कि आप बीमा कंपनी को एक रिकॉर्डेड सूचना कैसे दें। रिकॉर्डेड सूचना का मतलब ये कि आप बीमा कंपनी को यह कैसे बताएं कि हमारी जो है, जो मृतक पॉलिसी धारक है उसकी डेथ हो गई है, उसका विवरण लिखित रूप में, रिकॉर्ड रूप में आप इसको कैसे पेश करें। तो चलिए अगला टॉपिक यही है कि हम इस समस्या का समाधान क्या प्राप्त कर सकते हैं, जो कि इस वीडियो का सबसे प्रमुख टॉपिक भी है। तो आइए अब हम इसको शुरू करते हैं। दोस्तों, इससे पहले कि हम इस जानकारी को शुरू करें, एक महत्वपूर्ण बात मैं आपको बता देना चाहता हूं। महत्वपूर्ण बात यह है कि देखिए, होता क्या है कि अगर आप मृत्यु दावे की सूचना बीमा कंपनी को विलंब से करेंगे तो कहीं ना कहीं यह संभावना हो सकती है कि आपके देरी के कारण बीमा कंपनी को जरूरी साक्ष्य न मिले, और अगर बीमा कंपनी को जरूरी साक्ष्य नहीं मिलते हैं तो वह इस आधार पर आपके क्लेम को रिजेक्ट कर सकती है। दस परसेंट इसके चांस होते हैं। तो हमारे पास एक ऐसा रिकॉर्ड होना चाहिए कि हमने बीमा कंपनी को सूचित किया है। लेकिन अब समस्या क्या है? समस्या यह है कि बिना मान्य स्तर का जो मृत्यु प्रमाण पत्र है, अगर वो हमारे पास नहीं है और हम बीमा कंपनी को लिखित आवेदन करते हैं तो बीमा कंपनी उसको एक्सेप्ट करेगी ही नहीं। तो इसका समाधान यह होता है कि हम प्राथमिक मृत्यु दावा सूचना प्रस्तुत करते हैं। लेकिन अगर इस प्राथमिक मृत्यु दावा सूचना को आप लेकर अगर ब्रांच में जाएंगे तो आपको बीमा कंपनी वापस कर देगी। तो अब हम इस मृत्यु दावा सूचना को कैसे करेंगे, इसके लिए सबसे पहले हम चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर और सबसे पहले हम आपको यह जो मृत्यु दावा सूचना वाला एप्लीकेशन है इसको डाउनलोड करते हैं और स्टेप बाय स्टेप हम इसको बताते हैं कि आप इस कार्य को कैसे करेंगे। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आप गूगल को ओपन कर लीजिए और गूगल के सर्च बॉक्स में आप जीवन बीमा बाजार लिखकर सर्च कीजिए। जैसे ही आप ऐसा करते हैं, यह पहला लिंक आपको मेरी वेबसाइट का मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको ऊपर यह जो मेनू बार दिखाई दे रहा है, इसमें आपको एजेंट सेक्शन में आना है और यहाँ पर LIC फॉर्म इन्फो का ऑप्शन आपको मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। देखिए, यह कार्य आप मोबाइल से भी कर सकते हैं। थोड़ा सा आपको ये जो यहाँ कंप्यूटर की स्क्रीन पर आपको यह जो मेनू बार है कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है। जब आप मोबाइल स्क्रीन में देखेंगे तो थोड़ा सा आपको हटकर दिखाई देगा। मुझे उम्मीद है कि आप सभी एक्सपर्ट हैं, आप बड़े ही आसानी से इस मेनू बार को सर्च कर पाएंगे। तो आप इसको इस तरह से इस पेज को ओपन कर लीजिएगा। अब यहाँ पर जब आप नीचे की ओर आएंगे तो यहाँ देखिए LIC के Death Claim फॉर्म की जानकारी, ऐसा आपको मेनू मिल जाएगा।
बीमा पॉलिसियों के मृत्यु दावा सूचना में समस्या और समाधान, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। अब जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यह पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यह एक पूरा लेख है जो हिंदी भाषा में इसी विषय पर जिस पर कि यह वीडियो बन रही है उस पर प्रस्तुत किया गया है। अगर आप इसको पढ़ते हैं तो बहुत सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल सकती है। अगर आप इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो रीड इन इंग्लिश वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दें, अदरवाइज आप इसको पढ़ सकते हैं। अब जब आप इस पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको यह लिंक मिल जाएगा, पीडीएफ फाइल का लिंक है। यह पीडीएफ फाइल 5.7 एमबी की है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, डाउनलोड की बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप डाउनलोड की बटन पर क्लिक करते हैं, 24 सेकंड का टाइमर आपका चलना शुरू हो जाता है और जैसे ही ये 24 सेकंड का टाइमर चल, मतलब पूरा हो जाएगा, यह जो पीडीएफ फाइल है आपके डिवाइस में, अगर आप मोबाइल यूज़ कर रहे हैं तो मोबाइल में, अगर आप कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं तो कंप्यूटर में बड़े ही आराम से डाउनलोड हो जाएगी। इसके लिए आपको कुछ करना नहीं है। तो देखिए टाइम पूरा ही हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ देखिए ये सर्च करना शुरू कर दिया है और थोड़ी ही देर में यह जो पीडीएफ फाइल है डाउनलोड हो जाएगी। देखिए अब ये डाउनलोड हो गई है। अब हम इसको ओपन कर लेते हैं। यह पीडीएफ फाइल है। इसके सेकंड पेज पर इसको हम थोड़ा सा छोटा करते हैं। अब हम इसके सेकंड पेज पर चलते हैं। यहाँ पर अगर आप देखें तो देखिए दो एप्लीकेशन इसमें दिए गए हैं। यह जो पहला एप्लीकेशन है इसलिए दिया गया है कि अगर किसी क्लाइंट की मृत्यु सड़क दुर्घटना में हुई है तो उस एप्लीकेशन को हम इस तरह से लिखेंगे, और अगर कोई मृत्यु नॉर्मल डेथ हुई है, चिकित्सा के दौरान हुई है, तो उसका डेथ जो एप्लीकेशन है उसको हम कुछ इस तरह से लिखेंगे। तो अगर आप LIC के एजेंट हैं तो आप इस फाइल को डाउनलोड करके रख लें। आगे अगर भविष्य में कभी भी आपको इस तरह के केस का सामना करना पड़ा तो ये जो फॉर्मेट है यह आपके लिए काफ़ी मददगार साबित होगा। अब देखिए यहाँ पर एप्लीकेशन कैसे लिखना है ये बताया गया है, आप इसको पढ़ लीजिए। अत्यंत दुख के साथ आपको सूचित करना चाहती हूँ, मैं यह मान ले रहा हूँ कि ये जो क्लाइंट हैं इनका नाम पंकज कुमार आहूजा है और इनकी पत्नी जो है इस एप्लीकेशन को लिख रही हैं। तो इसमें लिखा गया है, अत्यंत दुख के साथ आपको सूचित करना चाहती हूँ कि मेरे पति स्वर्गीय श्री पंकज कुमार आहूजा का निधन दिनांक 26 अक्टूबर 2024 को एक दुर्भाग्यपूर्ण सड़क दुर्घटना में हो गया। यह हादसा प्रातः 10 बजे के आसपास वाराणसी रेणुकूट मुख्य राजमार्ग पर घटित हुआ। यहाँ पर देखिए, जब भी कभी आपको मृत्यु दावे की सूचना देनी हो और समय का विवरण करना हो तो आपको कानूनी तौर की मैं बात कर रहा हूँ, आपको समय को बिल्कुल एक्यूरेट नोट नहीं करना चाहिए। वहाँ पर लगभग शब्द का यूज करें। अगर यहाँ पर भी देखिए तो लगभग शब्द का यूज किया गया है 10 बजे के आसपास। तो यह जो है कानूनी स्तर पर इस तरह की जानकारी देना काफ़ी उचित होता है। इसके बाद घटना के तुरंत बाद स्थानीय लोगों ने उन्हें राबर्ट्सगंज जिला अस्पताल पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया।
तो अगर सड़क दुर्घटना में मृत्यु होती है तो कुछ इस तरह से मिलता जुलता हादसा होता है। तो जिस तरह का भी हादसा क्लाइंट के साथ हुआ है, आप उसका विवरण सबसे पहले आप नोट करेंगे। ध्यान रखिए, यह मैं एप्लीकेशन जो लिख रहा हूं इसमें क्लाइंट के पास अभी जो है, जो फॉर्म संख्या छः ग वाला मृत्यु प्रमाण पत्र जो बनाया गया है वह अभी इन्होंने बनवाया नहीं है। उससे पहले मैं इस एप्लीकेशन को नोट कर रहा हूं। तो अब इसके लिए हमको करना क्या होगा, यह एप्लीकेशन लिखा कब जाएगा? यह एप्लीकेशन तब लिखा जाएगा, जैसे मान लीजिए मृत्यु हो गई है तो हम क्या करते हैं कि अगर जो क्लाइंट है, अगर वो किसी ग्रामीण एरिया का निवासी है तो हम ग्राम प्रधान या ग्राम पंचायत के थ्रू एक मृत्यु प्रमाण पत्र बनवा लेते हैं, या फिर अगर वो नगर क्षेत्र का निवासी है तो नगर पंचायत के थ्रू एक मृत्यु प्रमाण पत्र बनवा लेते हैं। और सपोज that अगर उसकी चिकित्सा जो है अस्पताल में हुई है और चिकित्सा के दौरान ही अगर उसको मृत्यु हो गई है तो उस अस्पताल से हम मृत्यु प्रमाण पत्र बनवा लेते हैं। यानी हमारे पास एक मृत्यु प्रमाण पत्र होना चाहिए। ठीक है, मान्य स्तर का मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं है, द्वितीयक स्तर का मृत्यु प्रमाण पत्र है, लेकिन वह प्रमाण पत्र होना चाहिए। अब जब यह मृत्यु प्रमाण पत्र हमको मिल जाता है तो इसके बाद हम करते क्या है कि वह जो नॉमिनी है या परिवार के जो सदस्य हैं, हम उनसे बोलते हैं कि भाई आप एक काम कीजिए कि सहज जन सेवा केंद्र पर चले जाइए या कॉमन सर्विस सेंटर पर चले जाइए और वहां पर जाके मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए आवेदन कर दीजिए, रजिस्ट्रेशन कर दीजिए। तो जब वह व्यक्ति मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए रजिस्ट्रेशन करेगा तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा और किस तारीख को रजिस्ट्रेशन किया गया है यह भी मिल जाएगा। अच्छा देखिए, होता क्या है कि जब रजिस्ट्रेशन किया जाता है तो रजिस्ट्रेशन में जो फॉर्म भरते हैं, जब फॉर्म फाइनल सबमिशन के ऊपर होता है तो उसका प्रिंट आउट मिलता है, तो उस प्रिंट आउट को निकाल कर रख लेना है। आई होप आप हमारी बातों को समझ गए होंगे। अगर नहीं समझे हैं तो मैं कहूंगा कि थोड़ा सा रिवाइंड करके एक बार फिर से इस स्टेप को सुन लीजिएगा, चीजें क्लियर हो जाएं। अब इसके बाद हम लिखते क्या है इस एप्लीकेशन में कि मुझे जानकारी मिली है कि मृत्यु दावा प्रक्रिया में मृत्यु प्रमाण पत्र की आवश्यकता होती है, अतः इस सूचना पत्र के साथ अस्पताल द्वारा जारी मृत्यु प्रमाण पत्र संलग्न कर रही हूं। चूंकि मैंने यह माना है कि इनकी दुर्घटना में मृत्यु हुई है, सड़क दुर्घटना में मृत्यु हुई है और इनको अस्पताल में भर्ती कराया गया है, अस्पताल ने इनको मृत घोषित कर दिया है, तो निश्चित रूप से जिस अस्पताल में मृत घोषित किया हुआ है वह इनको प्रमाण पत्र दे देगा कि इनकी मृत्यु हो चुकी है। तो जो मृत्यु प्रमाण पत्र अस्पताल से मिला हुआ है वो इसके साथ संलग्न किया जा रहा है। आगे हम लिखते हैं, साथ ही आज दिनांक 1 नवंबर 2024 को सहज जन सेवा केंद्र पर मृत्यु प्रमाण पत्र रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूर्ण कर दी गई है। कहने का मतलब यह है कि जब हमको मृत्यु प्रमाण पत्र मिल गया तो उस मृत्यु प्रमाण पत्र के थ्रू हमने सहज जन सेवा केंद्र पर, और मान लीजिए अगर आप कॉमन सर्विस सेंटर पर करते हैं तो यहाँ पर जो रहेगा सहज जन सेवा केंद्र की जगह पर कॉमन सर्विस सेंटर हो जाएगा। तो इस तरह से जिस भी दिन आप रजिस्ट्रेशन करते हैं उस दिन का विवरण दे दें। अब जब रजिस्ट्रेशन करेंगे तो उसका रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिलेगा, तो वो जो रजिस्ट्रेशन नंबर मिल रहा है उसको हम यहाँ पर नोट करते हैं। इसका पंजीकरण संख्या जो भी है उसको हम यहाँ पर नोट कर देते हैं। और यह प्रमाण पत्र मुझे अगले 15 से 21 दिनों के भीतर प्राप्त हो जाएगा। यानी कि जब हम रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो हमको वो क्या है, वो जो अधिकारी वहाँ पर बैठा हुआ होता है या जो रजिस्ट्रेशन करने वाला बंदा होता है, वो हमसे ये कहता है ना कि भाई पंद्रह से इक्कीस दिन के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन का ये सारी ये जो मृत्यु प्रमाण पत्र है वो आपको मिल जाएगा। तो उस चीज़ को हमने यहाँ पर मेंशन कर दिया। अब इसके आगे हम एप्लीकेशन में क्या लिखते हैं, जैसे ही प्रमाण पत्र उपलब्ध होगा, कौन सा प्रमाण पत्र, जो मान्य स्तर का मृत्यु प्रमाण पत्र है, जो सहज जन सेवा केंद्र से या कॉमन सर्विस सेंटर से हमको मिलेगा, तो हम कह रहे हैं कि जैसे ही वह मृत्यु प्रमाण पत्र हमारे पास उपलब्ध होगा उसकी प्रति आपके कार्यालय में यथाशीघ्र प्रस्तुत कर दूंगी। अब देखिए आगे हम लिखते हैं कि अतः आपसे अनुरोध है कि मेरे पति की जीवन बीमा पॉलिसी के अंतर्गत मृत्यु दावा हेतु इस आवेदन को प्रारंभिक सूचना के रूप में स्वीकार कर आवश्यक कार्रवाई करने का मार्गदर्शन प्रदान करें। ठीक है, इसके बाद फिर जो नॉमिनी हैं उनका हस्ताक्षर यहाँ करा दीजिए, उनका पूरा नाम, उनका पूरा पता, उनका मोबाइल नंबर, फिर पॉलिसी का जो विवरण है, जितनी भी पॉलिसियाँ हैं उनका पॉलिसी नंबर नोट करा दीजिए। अब देखिए महत्वपूर्ण क्या है कि इसके साथ में आपको दूसरे दस्तावेज लगाने हैं। दूसरे दस्तावेज में क्या, पॉलिसी बॉन्ड की फोटो स्टेट कॉपी आप इसके साथ नत्थी कीजिए। इसके बाद पॉलिसी धारक और नॉमिनी की आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ इसके साथ अटैच कीजिए। इसके बाद जो आपको द्वितीय स्तर वाला प्रमाण पत्र मिला है, ग्राम पंचायत के द्वारा मिला हो, नगर पंचायत के द्वारा मिला हो या अस्पताल के द्वारा मिला हुआ हो, तो आप यहाँ पर लिखेंगे। ये तीनों नहीं लिखना है, कोई एक चीज़ लिखना है। इसी से मैंने देखिए यहाँ पर ये निशान लगाया हुआ है। अगर ग्राम पंचायत का मिला है तो आप लिखेंगे ग्राम पंचायत द्वारा जारी मृत्यु प्रमाण पत्र। अगर आप अस्पताल द्वारा जारी मृत्यु प्रमाण पत्र दे रहे हैं तब आप लिखेंगे अस्पताल द्वारा जारी मृत्यु प्रमाण पत्र। इसके बाद जो सहज जन सेवा केंद्र से रजिस्ट्रेशन करने के बाद जब फाइनल सबमिशन कर रहे थे तो जो कॉपी आपको दिखाई गई थी उस कॉपी की जो प्रति है उसको भी प्रिंट आउट करके आप इसके साथ नोट करेंगे। तो अगर आपने सहज जन सेवा केंद्र से रजिस्ट्रेशन किया है तो सहज जन सेवा केंद्र लिखेंगे और कॉमन सर्विस सेंटर से अगर आपने किया है तो कॉमन सर्विस सेंटर लिखेंगे। मान लीजिए मैंने यहाँ पर सहज जन सेवा केंद्र से रजिस्ट्रेशन, मैंने माना है कि जो क्लाइंट है उसने सहज जन सेवा केंद्र पर रजिस्ट्रेशन किया है, तो हमको यहाँ पर लिखना चाहिए सहज जन सेवा केंद्र पर मृत्यु प्रमाण पत्र हेतु रजिस्ट्रेशन की प्रति, इसको हमको नोट कर लेना चाहिए। मान लीजिए यह तो मैंने एक्सीडेंट का उदाहरण दिया है, सपोज दैट कि मृत्यु जो है नॉर्मल डेथ हुई है, चिकित्सा के दौरान मृत्यु हुई है, तो ऐसी कंडीशन में यह देखिए अब फिर से मैं अगर इसको पूरा पढ़ूंगा तो बिना वजह का मैटर बढ़ेगा, आप इसको पढ़ लीजिएगा। अगर कंफ्यूजन होगा तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हम कोई दूसरी वीडियो में हम इस जानकारी को दे देंगे। तो इस तरह से आप एक एप्लीकेशन लिखेंगे और जितने भी दस्तावेज हैं सभी को आप नत्थी करेंगे एक साथ। लेकिन अब सवाल ये है कि अगर आप इसको लेकर Branch Office जाएंगे तो ब्रांच का जो अधिकारी होगा वो इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा।
सत्य बोल रहा हूँ, वह इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो आपको करना क्या है, आपको देखिए प्रमाण चाहिए। प्रमाण क्या चाहिए कि कल की डेट में सपोज दैट अगर जीवन बीमा कंपनी आपके क्लेम को रिजेक्ट करे तो आप कोर्ट के अंदर कंपनी को खींचकर यह बोल सकते हैं कि भाई मैंने आपको सूचना दिया हुआ है। तो अगर आप ब्रांच में जाएंगे और ब्रांच अगर एक्सेप्ट नहीं कर रही है तो भी आप इस चीज़ को शो नहीं कर सकते, किसी भी माध्यम से शो नहीं कर सकते कि हम गए थे ब्रांच के अंदर ये जो सूचना है इस सूचना को प्रस्तुत करने के लिए, लेकिन ब्रांच जो है इस सूचना को एक्सेप्ट नहीं की है। तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए, ब्रांच के एड्रेस पर यह जो फॉर्म आपने लिखा हुआ है इसको आप ब्रांच के एड्रेस पर पोस्ट कर दीजिए। आप जब पोस्ट कर रहे हैं तो नॉर्मल पोस्ट आपको नहीं करना है, आप रजिस्ट्री करें या फिर आप जो है स्पीड पोस्ट के माध्यम से सेंड करें। और जब आप स्पीड पोस्ट करने के लिए जा रहे हो तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण बात बोल रहा हूं, उसको ध्यान से सुनिएगा और इसको ध्यान से फॉलो कीजिएगा। जब आप इसको स्पीड पोस्ट करने के लिए जाते हैं तो आप देखिए हर एक मोबाइल में, अगर आप एंड्रॉयड यूज़र हैं तो आपके मोबाइल में कैमरा दिया हुआ है, इस कैमरे का उपयोग कीजिए और वीडियो रिकॉर्डिंग कीजिए। सबसे पहले आप जिस भी स्पीड, मतलब जिस भी शाखा में स्पीड पोस्ट करने के लिए जा रहे हैं, आप सबसे पहले वहाँ पर पहुँचिए। आप जो लिफाफा होता है, जिस लिफाफे के अंदर आप ये जितने कागज़ है रखेंगे, आप उस लिफाफे को आप सामने रखिए, एड्रेस नोट कर लीजिए, मतलब ब्रांच का एड्रेस नोट कर लीजिए, प्रेषक में आप अपना एड्रेस नोट कर लीजिए, अपनी डिटेल डाल दीजिए और इसके बाद वीडियो रिकॉर्डिंग शुरू कीजिए। वीडियो रिकॉर्डिंग सबसे पहले शुरू कहाँ से करनी है कि जिस लिफाफा में आप इस फॉर्म को रखेंगे सबसे पहले उस लिफाफा की फ्रंट पेज को दिखाइए जिसका कि जिसमें कि आपका पूरा का पूरा एड्रेस शो हो। इसके बाद जो है, जो पॉलिसी बॉन्ड की आप फोटो कॉपी लगा रहे हैं, बीमा धारक के और नॉमिनी की जो आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ लगा रहे हैं, उसकी जो इमेज, उसका जो फाइल है, मतलब उसकी जो फोटो स्टेट कॉपी है, आप उसको वीडियो के अंदर कैप्चर कीजिए। नगर पंचायत, ग्राम पंचायत या अस्पताल के द्वारा जारी जो मृत्यु प्रमाण पत्र है, आप उसका जो है उस पेज को पूरा का पूरा वीडियो में कैप्चर कीजिए। तो इस तरह से ये जितने दस्तावेज हैं ना, ये जितने भी दस्तावेज आप सेंड करेंगे, इन सभी को आप उस वीडियो में कैप्चर कर लीजिए। इसके बाद देखिए वीडियो बीच में कट नहीं होनी चाहिए, ध्यान दीजिएगा। इसके बाद वो सारे के सारे फाइल को आप फोल्ड करें, फोल्ड करने के बाद लिफाफे के अंदर डालें, उसको आप चिपकाएं, चिपकाने के बाद आप उसको रजिस्ट्री के लिए आप लगाएं, रजिस्ट्री के लिए आप दे दें या स्पीड पोस्ट के लिए आप दे दें। पूरा जो टिकट वगैरह लगता है सब वीडियो के अंदर कैप्चर होना चाहिए। भले ही वीडियो आधा घंटा की क्यों ना बने, लेकिन ये सारी की सारी जानकारी उसके अंदर एक वीडियो के अंदर बिना किसी कट के उसके अंदर कैप्चर होनी चाहिए और फिर आप इसको स्पीड पोस्ट के माध्यम से सेंड कर दें। अच्छा देखिए, एक चीज़ मैं बताना भूल गया हूं जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। जब आप इस एप्लीकेशन को लिखते हैं और यहाँ पर नॉमिनी या दावेदार जो भी एप्लीकेशन लिख रहा है वो यहाँ पर अगर साइन करता है तो साइन करने के तुरंत बाद यह जो इमेज है ना सारी, यह जो एप्लीकेशन बनता है, इस पूरे एप्लीकेशन की एक फ़ोटो खींचकर आप अपने मोबाइल में रख लें, यह बहुत ज़रूरी है।
ये ये पूरा देखिए, ये इतना पूरा एप्लीकेशन आएगा। इस पूरे एप्लीकेशन की कॉपी को जो है खींचकर आप रख लें। अच्छा, एप्लीकेशन में देखिए ये ऊपर वाला हिस्सा नहीं होगा, ये तो मैंने सिर्फ आपको बताने के लिए मैंने लिख दिया है, इसको नहीं नोट करना है। इसके बाद यहाँ से यह नीचे जितना भी चीज़ दिया हुआ है इसको आपको नोट करना होगा। आपको अपने पॉलिसी के हिसाब से, बीमा धारक की स्थिति के हिसाब से ये सारी चीज़ें यहाँ पर बदलाव करनी होगी, उस हिसाब से आप इसको, इस एप्लीकेशन को बनाएंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको कोई कंफ्यूजन नहीं हो रहा होगा, और कंफ्यूजन हो रहा होगा तो वीडियो का कमेंट सेक्शन तो आप ही का है, तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं भी आपका हूँ, मैं निश्चित रूप से आपका सहयोग करूंगा। चलिए अब मैं ये मान लेता हूं कि आप बड़े ही आसानी से इस एप्लीकेशन को बाई पोस्ट सेंड कर देते हैं। तो सेंड करने के बाद अगर आप स्पीड पोस्ट करेंगे तो स्पीड पोस्ट की प्रमाण आपको मिलेगा ना, स्लिप मिलेगी। और अगर आप ये रजिस्ट्री करते हैं तो रजिस्ट्री का भी आपको जो है प्रमाण मिल जाएगा। अगर आप चाहें तो कुरियर भी कर सकते हैं, तो कुरियर की भी आपको स्लिप मिल जाएगी। तो वो स्लिप आपको तब तक संभाल के रखनी है जब तक कि मृत्यु दावे का भुगतान आपको नहीं मिल जाता है। अब जब आप इतना सब कुछ कर लेते हैं तो फिर आप चले आइए घर पर। अब घर पर आपको आके क्या करना है कि आप अपने Branch Office के ईमेल आईडी पर आप एक मेल भेजिए। तो देखिए, जैसे यहाँ पर मैंने एक्सीडेंटल और नॉर्मल डेथ के लिए एप्लीकेशन लिखा है, उसी तरह से एक्सीडेंटल और नॉर्मल डेथ के लिए यहाँ पर देखिए यह दो ईमेल लिखे हुए हैं। तो चलिए मैं सबसे पहले दुर्घटना वाली ही घटना को मैं यहाँ पर एग्जाम्पल मान लेता हूँ। तो अब देखिए आपको करना क्या होगा कि आपकी जो बीमा कंपनी की जो Branch Office है उसके ईमेल आईडी पर मेल भेजना है। तो आपके पास आपकी जो Branch Office है उसका ईमेल आईडी होना चाहिए। आप ब्रांच का पता और ईमेल आईडी कैसे आप ढूंढ सकते हैं इसकी जानकारी भी मैं आपको दे रहा हूं, घबराएं नहीं। तो यहाँ पर अब आपको करना क्या है कि सबसे पहले जो विषय वाला ऑप्शन होता है ना, उसमें आप लिखेंगे जीवन बीमा पॉलिसी में मृत्यु दावा हेतु प्रारंभिक सूचना। देखिए, प्रारंभिक सूचना नोट करना जरूरी है क्योंकि आप कोई अधिकृत सूचना नहीं दे रहे हैं। अधिकृत सूचना आप तभी देंगे जब आपके पास जो मान्य स्तर का मृत्यु प्रमाण पत्र है जब मिल जाएगा तभी वो अधिकृत सूचना मानी जाएगी। तो आप इसको प्रारंभिक सूचना नोट करें। इसके बाद आपको जो बॉडी सेक्शन होता है ना, ईमेल आईडी का जो बॉडी सेक्शन होता है, उसमें आपको यह मैसेज लिखना है। अब मैसेज तो जैसे आपने एप्लीकेशन में लिखा है वही चीज़ इसमें लिखा हुआ है, लेकिन थोड़ा सा इसमें डिफरेंसेस है। वह थोड़ा सा डिफरेंसेस क्या है मैं दिखा देता हूं। अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि मेरे पति की जीवन बीमा पॉलिसी में मृत्यु दावा हेतु इस ईमेल को प्रारंभिक सूचना के रूप में स्वीकार करें और आवश्यक कार्रवाई हेतु हमारा मार्गदर्शन करें। इसके बाद इसी ईमेल में एक लाइन आप बढ़ा दीजिएगा, मैंने यहाँ पर नोट नहीं किया है, कर देना चाहिए था। एक चीज़ आप बढ़ा दीजिएगा कि मैंने इस सूचना को पोस्ट ऑफिस के माध्यम से आपके शाखा कार्यालय में प्रेषित किया है, जिसका कि प्रमाण मैं इस ईमेल के साथ भी अटैच कर रहा हूं। अब देखिए, जैसे ही आप ये पूरा का पूरा मेल नोट कर देते हैं तो मेल नोट करने के बाद होगा क्या, देखिए इस ईमेल में जो नॉमिनी है उसका सिग्नेचर नहीं होगा ना, तो यहाँ पर करना क्या है कि वो जो आपने एप्लीकेशन लिखा हुआ था उसकी जो फोटो मैंने अभी खिंचवाई है उसको आप अटैच करेंगे, पहला चीज। दूसरा चीज अटैच क्या करेंगे कि जो आपने जो आपको रजिस्ट्री के समय स्लिप मिली हुई है उसकी भी इमेज आप अपलोड कर देंगे। फिर इसके बाद पॉलिसी बॉन्ड हो गया, पॉलिसी धारक और नॉमिनी की आईडी प्रूफ, एड्रेस प्रूफ हो गया, नगर पंचायत के द्वारा या जो द्वितीयक मृत्यु प्रमाण पत्र है जो आपके पास अवेलेबल हो आप उसको अपलोड कर दीजिए। और सहज जन सेवा केंद्र से अगर आपने रजिस्ट्रेशन कराया है तो रजिस्ट्रेशन वाली जो पूरी कॉपी है आप उसको नोट कर दीजिए। और इसके बाद इस ईमेल को आप जो आपकी बीमा ऑफिस है उसके मेल आईडी पर सेंड कर दीजिए। अब देखिए यह महत्वपूर्ण क्यों है। देखिए होता क्या है कि जीवन बीमा कंपनी यह कहती है कि मृत्यु दावे के बाद जितना जल्दी हो सके उस मृत्यु की सूचना हमको दें ताकि हम मृत्यु दावे का जांच पड़ताल कर सकें। अच्छा, ऐसा नहीं है कि आप मृत्यु प्रमाण पत्र के साथ मान लीजिए पंद्रह दिन के अंदर ही आप मृत्यु प्रमाण पत्र आप दे दीजिए और एप्लीकेशन दे दीजिए तो बीमा कंपनी आपसे दूसरे दस्तावेज नहीं मांगेगी। अगर पॉलिसी धारक की मृत्यु एक्सीडेंट से हुई है तो पंचनामा हो गया, पोस्टमार्टम रिपोर्ट हो गई, पुलिस इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट हो गई, एफआईआर की कॉपी हो गई, और भी तमाम दावेदार का बयान हो गया या नॉमिनी का बयान हो गया, तो इस तरह के सारे दस्तावेज आपको सबमिट करने होंगे। तो यह तो एविडेंस आप देंगे ही देंगे, लेकिन उसके बावजूद भी बीमा कंपनी आपसे मांगती है कि आप जो मृत्यु प्रमाण पत्र है वो आप हमको दें तभी हम क्लेम को एक्सेप्ट करेंगे। यानी कहने का मतलब क्या है, अगर आप इसको गहराई से सोचिए तो कहने का अर्थ सिर्फ ये निकलता है कि हमारे पास अगर मृत्यु की सूचना होगी तो हमारी जो अपने स्तर की जांच है, यानी बीमा कंपनी जो अपने स्तर पर जांच करती है वह आसानी से कर सकेगी। तो जब हम इस तरह का ईमेल और बाई पोस्ट हम ये मैसेज सेंड कर देते हैं तो हमारे पास एक लिखित रिकॉर्ड हो जाता है कि हमने इस तारीख को बीमा कंपनी को इसकी सूचना दे दी है। उम्मीद करता हूं कि आपके मन में कोई कंफ्यूजन नहीं हो रहा होगा। लेकिन देखिए, अब आपके मन में एक सवाल यह हो सकता है कि खासतौर से अगर आप ग्राहक हैं तो आपके मन में यह सवाल हो सकता है कि भाई जो जीवन बीमा कंपनी है हमको उसके शाखा कार्यालय का एड्रेस कैसे पता होगा, ईमेल आईडी कैसे पता होगी। तो दोस्तों देखिए, इसके लिए आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फिर से आप हमारे वेबसाइट पर आ जाइए और यह जो पेज है ना, इसी पेज को थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए मिला मिल जाएगा आपको ब्रांच के बारे में कैसे पता करें। तो यहाँ देखिए सर्च LIC Branch Office, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे यह पेज ओपन हो जाएगा। अगर आपको Branch Office का कोड नंबर पता है, जैसे मान लीजिए मुझको, मैं यहाँ पर डाल देता हूँ कोई भी Branch Office, जैसे मान लीजिए हम ये ब्रांच कोड डाल देते हैं अट्ठाईस एफ और हमने इसको सबमिट कर दिया। तो यह देखिए ये रेणुकूट की ब्रांच है, रेणुकूट सोनभद्र में पड़ता है। इस ब्रांच की पूरी की पूरी डिटेल यहाँ पर आ गई।
ब्रांच का एड्रेस चाहिए, देखिए ये एड्रेस दिया हुआ है। आप इसको थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो ये देखिए ब्रांच का जो है कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, यहाँ पर ईमेल आईडी दी हुई है। आप बड़े आराम से खोज सकते हैं। मान लीजिए आपको ब्रांच का कोड नंबर नहीं पता है तो मान लीजिए हम एक ब्रांच का एड्रेस खोज के दिखा देते हैं। उत्तर प्रदेश में आए और उत्तर प्रदेश में हम वाराणसी सेलेक्ट कर लेते हैं और वाराणसी में किसी भी एक ब्रांच को हम मान लेते हैं। मान लीजिए कि हमको इसी ब्रांच के विषय में पता करना है तो हम इस ब्रांच को सेलेक्ट कर लिए और सबमिट की बटन पर क्लिक कर दीजिए। अब इस ब्रांच का देखिए आपको एड्रेस यहाँ पर मिल गया। इसके बाद आपको ईमेल आईडी चाहिए तो यहाँ पर नीचे आइए, यहाँ पर देखिए ब्रांच की ईमेल आईडी, यह देखिए ब्रांच की ईमेल आईडी है आपको मिल गई। आप बड़े आराम से इसका उपयोग करके आप ब्रांच को, यह जो कार्रवाई है इस कार्रवाई को पूर्ण कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। यदि आपको हमारी मेहनत और हमारी यह वीडियो उपयोगी लगी हो तो हमें बस आपका आशीर्वाद इतना चाहिए कि वीडियो के नीचे जो लाइक की बटन है वो क्लिक कर दीजिए और वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर उत्साहित कीजिए ताकि अगली वीडियो जितना जल्दी हो सके मैं आप तक प्रस्तुत कर सकूं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों ऐसा क्यों कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आखिरकार आपका चैनल तभी तो आगे बढ़ेगा जब आप इसको सपोर्ट करेंगे। चलिए अपने इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूं और इस वादे के साथ समाप्त करता हूं कि बहुत जल्द अगली वीडियो में फिर से आपके सामने उपस्थित रहूंगा और इसी तरह की विस्तृत जानकारी के साथ मैं आपका मार्गदर्शन करने की, आपकी मदद करने की दिल से कोशिश करूंगा। तब तक के लिए जय सिया राम जी।